इंपारटिव संदेर्स क्या है इंपारटिव संदेर्स को हिंदी में बोलते हैं हम लोग आदेशात्मक वाके क्या बोलते हैं आदेशात्मक वाके जिससे हम किसी को किसी को और देते हैं सजेस्ट करते हैं हना कमांड देते हैं रिक्वेस्ट करते हैं यह किसी को वार्ण करते ह कि वहांै है एक बचcular है यह एक बच्चा है मैं है क्या कूंठ गरर सिंधाए था है विए बच्चा थो शाल रहा है प्रसाइब सुटाइब इसे उसलिए वोन घ्तल इस मिले है दौन अपनी पीन या नीक वार्ट लिए दो को बैटो या मैं तर्माजा बंक अ कलो जारोग अ टो टィक एकट में का बैट पैलने पेर लिखो राइट यह सारे इंपयरू इंपरिटिव संटेंस हो किया गे मैं का वाम अच्जों लूल गो यह मने का यह का मत करो हना अ मने काम मत करई का मत कर दो डूंड दूस वर्क है यह कि अपने माता पिता का की बात मानो जूट मत बोलना यह सारे क्या है यह सारे इंपरिटिव संटेंस है क्या है तो हम कभी भी इंपरिटिव संटेंस यू के लिए यूज करते हैं किसके लिए जिसमें हम किसी को सजेस्ट करते हैं किसी को कमांड देते हैं किसी को और देते हैं क किसी से रिक्वेस्ट करते हैं यह काम मत करना वहां कभी मत जाना ठीक है उसके लिए हमारे पास स्ट्रक्चर से सबसे पहला है वीवन पलस अबजेक्ट इंप्राटिव संटेंस में इस वात का ध्यान लगना कि सबसे पहला जो होगा वह शुरू में वर्ब आगा वर्ब के बा पास पाई लाओ ब्रेंग मेग लास आप भाषण वाइव भाषण वाटर मेरी बास सुनो लिसन तो मि अपना पैन पर निगालो टेक आट यर टेक आट यूर टेक आट इन पेपर टेक आट यूर या बैट जो वाह जाओ गो दियर अनुट मेले एक एक प्लिए गड़ शॉ सब सब्रीज का इसके सब्सक्राइब छकाइब डीसट्रा डीन विट पलेंग इस फेसंटाइब कर मद आए एक सेवाज हो फीजन में बेख सकता हम द गेख nhất देख रorg Л Bowl क्यूमन एकप चैमहन श्थ पलेस्मेंट मेर बाफ एकॉյ प्लीज मेक में एकप अपगो द्री के अध्यूण गोदर काउ मद करो डूंट रूइशां बजाओ डूंट जूट मत बोलंड लाई ठीक है मोबाई हम दिखो लूंट यूस मोभाई उसके मच गारा डॉंट गो दिखाए हमेशा बहां जाओ, always go there, हमेशा सच बोलो, always speak the truth, हमेशा अपने बड़ों का सम्मान करो, always respect your elders, always respect your elders, हमेशा सच बोलो, always speak the truth, हमेशा school जाओ, always go to school, ठीक है न, कभी वहां मत जाना, never go there, कभी जूट मत बोलना, never tell a lie, या पिर never lie, ठीक है, कभी यहां मत आना, कभी उसकी बात मत सुनना, never listen to him, कभी उसके पास मत जाना, never go to him, ठीक है, कभी यह काम मत करना, never do this work, ठीक है, जाते रहो, keep going, पढ़ते रहो, keep reading, ठीक है, पढ़ते रहो, keep studying, ठीक है, गाते रहो, keep singing, मुवी देखते रहो, keep watching movies, खेलते रहो, keep playing, हना, दूसरों की मदद करते रहो, keep helping others, अभ्यास करते रहो, keep practicing, अंग्रिजी सीखते रहो, keep learning English, keep learning English, हना, वहाँ जाना शुरू करो, start going, पढ़ना शुरू करो, start reading, ठीक है, start reading, बोलना शुरू करो, start speaking, अंग्रिजी बोलना शुर deeper, start talking in English, start talking in English, हना, वहाँ जाना शुरू करो, start going there, वहाँ जाना शुरू करो, stop going there, चिलाना बन करो, stop shouting, ठीक है, पढ़ना बन करो, stop reading, movie देखना बन करो, mobile use करना बन करो, stop using mobile, हना, जूट बोलना बन करो, stop lying, पर उसकी मदद करो, helping, चलू, अब अगला है let's के साथ let plus us का animals finite है let's क्या वात है let's चलो वहाँ चले let's go there चलो उसकी मतदद करे let's help him चलो खाना खाए चलो अंग्रीजी सीखे let's learn English चलो अंग्रीजी में बात करे let's talk in English चलो उसकी मतदद आओ चाए पीए let's take tea आओ टहलने चले let's go for a walk let's go for a walk आओ बाजार चले let's go to market आओ दर्भंगा चले let's go to दर्भंगा आओ एज English classes चले let's go to English classes आओ अंग्रीजी सीखने चले let's go to learn English आओ रहुल की मतद करे let's help रहुल let's help रहुल आओ चाए पीले आओ खाना खाले चलो सो जाए आओ या चलो से चलो सो जाए let's sleep आओ चलो बाहर कहीं चले let's go out आओ चलो टहलने चले let's go for a walk for running let's go for running चलो उसकी मदद करे let's help him let's help him चलो अगला है objective case आप किसको बोलता है objective case बोलो I subjective है इसका जो objective होता हो क्या होता है मी होता है क्या होता है हना वी subjective है इसका क्या होता है अस होता है यू का क्या होता है यू ही होता है हम होता है हर नहीं होता है शी का क्या होता है हर होता है हना दे का क्या होता है देम क्या होता है तो लेट लेट के बाद objective case V1 plus subject ठीक है मुझे सोने दो let me sleep उससे जाने दो let him go र मुझे सोचने दो, मुझे फिनिश करने दो, मुझे वहां जाने दो, let me go there, उसे यहां आने दो, रोहित को पढ़ने दो, let me study, yeah read, ठीक है न, मुझे अंग्रीदी सीखने दो, मुझे अंग्रीदी में बात करने दो, let me talk in English, मुझे उसकी मदद करने दो, let me help him, let me help him, let me help him, ठीक him, come here, ठीक हड रोहित को ये काम मत करने दो, don't let Rohit do this work, don't let Rohit do this work, tik है? मा को खाना नहीं बनाने दो, don't let mother cook food, ठीक है? रोहित को ये काम करने मत दो, let Rohit do this work, don't let Rohit do this work, उसे यहां मत आने दिना, don't let him come here, don't let him come here, उसे mobile use करने मत दिना, don't let him use mobile, उसी तरह है अगला get के साथ, अब यहां पर है किसी से कोई काम करवा लेना, अपना कबरा साफ करवा लो, get your room cleaned, अपनी गाड़ी रिपेर करवा लो, get your car repaired, अपना mobile ठीक करवा लो, get your mobile repaired, अपने कबरे अपने काम कर वा लो, get your work done, अपना computer ठीक कर वा लो, let your computer repaired, ठीक है न, वहां जाओ, यहां आओ, मेरी मदद करो, बैट जाओ, switch पंखा बन कर दो, पंखा चालू कर दो, switch on the fan, ठीक है, light बन कर दो, switch off the light, light चालू कर दो, switch on the light, मेरी बात सुनो, नल खोल दो, turn on the tap, turn on the tap, नल बन कर दो, turn off the tap, मेरी बास सुनो, मेरी मदद करो, दूसरों की मदद करो, हमेशा दूसरों की मदद करो, हमेशा दूसरों की मदद करो, always help others, हमेशा दूसरों का सम्मान करो, always respect others, वहां कमी मत जाना, never go there, यहां हमेशा वहां हमेशा जाना, हमेशा अपने माता पेटा का सम्मान करना, पढ़ते रहो प्रैक्टिस करते रहो वहां जाते रहो दूसरों की मदद करते रहो यह का मत करना जूट मत बोलना हां जाधा मॉबाइल यूज मत करना don't use mobile too much टिका ला उसकी मदद मत करना don't help him उस वहां का मिमत जाना चाहना शुरू करो जाना बंद करो चिलाना बंद बंद करो रोना बंद करो पढ़ना बंद करो जाते रहो गाते रहो पढ़ते रहो सोते रहो लड़ते रहो चलो वहां चले, लेट स Go There, चलो उसकी मदद करे, लेट स Help Him, हाँ चलो अंग्रिजी सीखें, लेट स Learn English, चलो अंग्रिजी बात करें, लेट स Talk In English, हाँ आओ चाय पीले, आओ खाना खाले, आओ उसकी मदद करें, लेट स Help Him, आओ बाजार चले, आओ इं English class आओ अंग्रिजी बात करें मुझे सोने दो let me sleep मुझे गाने दो मुझे पढ़ने दो उसे रोने दो उसे मरने दो let him die उसे जाने दो चलो जाने दो लट इट भी लट इट भी हना चलो उसे यह काम मत करने देना डॉन लट इम डू दूस्वर्क राहूल को वहां मत जाने देना डॉन लट राहूल गो दियर हना मेरी बास सुनो मेरी मदद करो किर्पिया मेरी मदद करें किर्पिया मेरी बास सुने किर्पिया बैट जाए बिलि please make me a cup of tea किर्पिया में लिए ग्लास पानी लाए किर्पिया उसके मंदद करें वहाँ जाना बंद करो चिलाना बंद करो पढ़ना शुरू करो जाते रहो गाते रहो हाँ अपना कमरा साफ करवा लो get your room cleaned अपने कपड़ दुलवा लो get your clothes clothes cloth नहीं बोले cloth बोले get your cloth washed ठीक है ना हाँ अपने अपना मोबाइल ठीक है वालो get your mobile repaired हाँ